हलो फ्रेंड मैं हूँ वेदान तो वेलकम है आपका टेक्नो वेदान चैनल में अगर आप गूगल एक्सेंस का अल्टरनेटिव देख रहे है तो यह वीडियो आपके लिए बहुत जरूरी है वैसे मैंने गूगल एक्सेंस अल्टरनेटिव के ओपर काफी सारे वीडियो बना है और वो भी आपका hosted account होता है पर जो आज मैं आपको website बताऊंगा उसके अंदर आपको 24 hours के अंदर approval मिलेगा और वो मैं प्रूफ के साथ दिखाऊंगा अगर आपकी नई website है उसमें traffic भी काफी कम है और अभी website आपकी इतनी improve भी नहीं है SEO भी आपने करा पर फिर भी आपक के वीडियो में बताऊंगा पर वीडियो स्टाट करने से पहले मैं हमेशा की तरह एक बात बोलूँगा अगर आप मेरे चैनल में नए है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को जरूर प्रेस करें सबसे पहले आपको Google में जाना है वहाँ पर लिखना ह आप यह जो फर्स्ट लिंक देख रहे हैं इसके उपर आप क्लिक करेंगे यह वेबसाइट यहां से ओपन हो जाएगी इस वेबसाइट में रजिस्टर करने से पहले मैं आपको इसके कुछ डिटेल दिखा देता हूं जिससे आपका ट्रस्ट लेवल थोड़ा और बढ़ ज देख सकते हैं जिससे आपका ट्रस्ट थोड़ा इसके उपर बढ़ जाए नहीं तो अगर आपकी नजर में कोई और आल्टरनेटिव है तो आप उसे भी यूज़ कर सकते हैं मैं इसकी कोई प्रमोशन नहीं कर रहा है नहीं मुझे कोई इसके पैसे मिले बस यह मैं उन करती है और इसका CPC, CPM पर काम करती है यहां फिर नहीं यहां पर आपको दो आप्शन मिलेगी एडवर्टाइजर और पब्लीशर हम पब्लीशर है तो पब्लीशर के सेक्शन में जाएंगे और यहां पर लिखा हुए पेमेंट्स इसके उपर क्लिक करना है क्लिक करने के बा आपके $100 हो जाएंगे तो यह 1st और 2nd को आपको payout करेगी यहां फिर 16 और 17 को अगर wire transfer आप करवाते है तो इसका minimum payout $1000 का है अब मैं आपको यह बताता हूँ कि यह payment method कौन-कौन से support करती है इसके उपर क्लिक करने के बाद आप देखेंगे यहां पे Bitcoin, PayPal, wire transfer, WebMoney, Paxim और e-pay payments सिर्फ एक wire transfer ऐसा है जिसका payout $1000 का है और बाकी इन सबका payout $100 का है अब आपको मैं इसका CPC, CPM के बारे में बताता हूँ आपने वापिस help center में जाना है rate and add formats इसके उपर आपने click करना है यहां पर आप देखेंगे does addstera works on CPM और CPA जैसे आप इसके उपर click करेंगे तो यहां से आपको banner ad responsive मिलेगी के नहीं मैं आपको यह भी बता देता हूँ यहां पर आप देखेंगे इनकी जो banner ad है वो fixed है जो भी उसकी dimension है इस पर आपको responsive banner ad नहीं मिलेगी अगर आप इसके बारे में और भी जानना चाहते है तो इनके उपर click करके read कर सकते हैं अब इसका registration process में आ पर आपने click करना है next page open होने के बाद आपके पास एक छोटा सा form open होगा है यहां पर आपको अपनी login details डालने है मतलब जो भी username आप डालना चाहते है उसके बाद यहां password डालेंगे यहां पर list है list में से आपके पास जो भी यहां पर account है उसको आपने select करना है और उसका URL डालन आपको एक line पे एक ही website add करनी है आपने अपनी website की URL को copy करना है उसके बाद यहां पर आपने इसको paste कर देना है और enter press करके अगर आपकी कोई दूसरी website है तो उसको भी आप add कर सकते हो उसके URL को आपने copy करना है और उसके बाद आपने उसको यहां पर paste कर देना है यहां पर ल कोई भी 3-4 मिनेट कोई भी वरिफिकेशन येमेल कई参सी मैने पर क्लिक कर आ required हैं इसके उपर आपने जो और साइन पर ईटेल्स अर पर आपका माघ्राएज करेंगयासा कि अपने स्पहस्तों को उसकेाँ हैं पर आ thousand वेबहु करेंगे ये इसके अन्डेघ्षाीट को यहाँ पर लिखाए add new website इसके उपर मैंने click कर रहा और यहाँ पर आपको अपनी website का URL देना है जैसे मैंने अपनी website के URL को यहाँ से copy कर रहा उसके बाद मैंने यहाँ पर paste कर दिया paste करने के बाद यह https और www को आप यहाँ से remove कर देंगे और सिर्फ यहाँ पर मैं रहने दूँगा technovidhan.com और इसके बाद यहाँ जितनी भी ad show कर रहा है इस सबको आपने by default tick करना है जब मुझे मेरी website का approval मिलेगा उसके साथ साथ यह सारी ads भी activate हो जगी यहाँ पर add के button के उपर आपने click करना है अब जैसे ही आपको approval मिलेगा तो आपके पास से एक email आजएगा अगर आप और भी website add करना चाहते है तो got it के उपर आप click करेंगे और add new website के उपर आपने fit से click करना है और same वैसे ही आपको यहाँ पर अपनी website का नाम डालना है अभी यहाँ status मेरा pending show कर रहा है अब यहीं से मैं अपने इस video को pause करूँगा और उसके बाद मैं आपको जैसे ही यहाँ से approval मिलेगा फिर मैं आगे video continue करके बताऊगा कि आपको next step में क्या करना है यहाँ पर आप देखेंगे मेरी तीनों website approved हो चुकी है जैसे मैंने thumbnail में लिखा था blogspot.com के उपर भी आपको approval मिलेगा और intro में भी मैंने आपको बताया था मैंने ये 12.15 बजे के आजपास apply करा था और मैं आपको mail दिखा देता हूँ यहाँ पर आप देखेंगे मुझे 9 बजे के आजपास mail आगई थी कि मेरी तीनों website यहाँ पर approve हो चुकी है 24 घंटे भी ने लगे और मेरी तीनों website यहाँ पर approve हो गई तो यहाँ पर देखेंगे अभी सिर्फ तीन एक्टिव हुई है यहाँ पर अभी सारी पैंडिंग में है तो कुछ टाइम के बाद यहाँ से एक्टिव हो जाएगी अगर आपकी यह पैंडिंग शो नहीं कर रही है तो उसके आगे लिखा होगा आड़ कोड जैसे भी आप देखेंगे यहाँ पर और क्लिक कर रहा तो यहाँ पर मेरी सिर्फ दे एक्टिव है और बाकी कोई भी कोड शो नहीं कर रहा तो आपने करना क्या add code के उपर click करना है और जितने भी unticked box है आपने इन सब को tick करके सारी add unit के उपर tick करना है और उसके बाद add के उपर click कर देंगे यहाँ से got it पे click करेंगे अब आप देखेंगे यह pending में जैसी इसका भी आपको approval मिल जाएगा आप उसके code भी paste कर सकते है अब code कैसे paste करेंगे मैं आपको वो बता देता हूँ सबसे पहले मैं आपको easy का example दोंगा blogspot.com का जो की free है यहाँ पे all codes के उपर आपने जाना है और यहाँ पे आप direct link pop under web push आपको तीन option मिल रही है तो मैं आपको एक direct link वाला करके दिखा देता हूँ पोस्ट किस तरह की दिखाई दे रही है यहाँ पर आप देखेंगे how many backlinks are यहाँ पर कोई भी link नहीं है मैं इसके उपर direct link add करके दिखाऊंगा post में गया यहाँ पर मैंने इसको select करा link के उपर click करा और जो URL आपने वहाँ से copy करा था उसको आप यहाँ paste करके ok कर देंगे और यहाँ से मैंने इसको update करा अब सेम इसी post को मैं यहाँ से refresh करके check करूँगा कि मेरा link यहाँ पर generate हुआ के नहीं आप देखेंगे यहाँ पर link generate हो गया जैसी मैं इसके उपर click करूँआ link पर click करने के बाद आप देखेंगे मेरी ad show करने लगया आप इस तरह से अपनी ads के उपर click मत करना यह आपको मैंने demo दिखाने के लिए कर रहें अगर आप ऐसा करेंगे तो आपका account ban हो जाएगा और ठीक इसी तरह से आप अपने codes को add करेंगे यहां पर इसके उपर आपने click करना है और जो second है pop under इधर भी get code लिखा हुए यहां से आपने script को copy करना है copy करने के बाद यहां पर clear लिखा हुए आपको यह head tag के बीच में लगाना है उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा आपको dashboard में जाना है themes में जाना है edit html में जाना है और यहां पर जो head tag देख रहे है इसके नीचे आपने इस code को paste कर देना है और save theme के उपर आप click करेंगे save theme करने के बाद यहां पर refresh करके देखते है कि add यह अभी activate हुई है यहां फिर इसको कुछ time लगेगा और उसके बाद जो भी यह सारे codes आपको नीचे दिख रहे हैं जैसे यह active हो जाएंगे तो आप उसके accordingly उसको अपने block के अंदर paste कर सकते हैं आप चाहे तो post के अंदर भी उस code को add कर सकते है sidebar में भी कर सकते हैं ठीक उसी तरह से जिस तरह से हम Google AdSense की add को implement करते हैं अपनी website के अंदर यहां से आपको सारे codes मिल जाएंगे और उस code को आपने simple copy करना है और paste करना है और code को कहा copy paste करना है अगर आपको किसी भी तरह की problem आ रही है तो यहां पे आपको code installation instructions दे रखिए आप उसको यहां से read कर सकते हैं और उसके बाद यहां statistics की आपको option देख रही है इसके उपर click करके आप देख सकते हैं कि daily आपके कितने clicks हो रहे हैं CTR कितना है, CPM कितना revenue आपका generate हुआ है impressions कितने आए, वो सारी details आपको मिलेगी payments के उपर click करेंगे तो यहां से आपको सारी details मिल जाएगी उसके अंदर आप अपनी ads का approval ले सकते है I hope video देख के आपको जरूर अच्छा लगा होगा इससे like और share जरूर करें मैं आपके लिए ऐसे interesting topics लेके आता रहे तो इसलिए मेरे चैनल को subscribe करें और इस bell icon को जरूर प्रेस करें ऐसे ही interesting topics के साथ मैं बहुत जल्दी फिर से मिलने वाला हूँ तब तक के लिए जय हिंद जय भारत